नमस्कार दोस्तों, मैं sanjay kumar स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे चैनल PWS CLASSES पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं रीजनिंग का एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है कैलेंडर। दोस्तों कैलेंडर जो आप लोगों का एक चैप्टर है ये अपने आप में पूरा का पूरा कंसेप्ट बेस्ड और थ्योरेटिकल चैप्टर है। अगर हम लोग बिना कंसेप्ट क्लियर किए इस चैप-, इस चैप्टर के क्वेश्चंस में अगर चले जाएँ तो, अ, क्वेश्चंस सॉल्व करने में हम लोगों को काफ़ी प्रॉब्लम होती है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों के जो कंसेप्ट हैं इस टॉपिक के बहुत डीप में क्लियर करवाने वाला हूँ। तो आइए स्टार्ट करते हैं। कैलेंडर में हम लोगों ने सबसे पहले जानना होता है वर्ष के बारे में, यानी कि ईयर क्या होता है। जनरली ईयर आप लोग सब समझते हैं, वर्ष हम लोगों को सप्ताह हो गए, दिन हो गए या फिर महीने हो गए, इनके बीच में संबंध बताता है। और ये चीज़ आप लोग जैसा कि पहले से भी जानते होंगे, दो तरीके के वर्ष होते हैं आप लोग के। एक होता है सामान्य वर्ष, ऑर्डिनरी ईयर, जिसमें आप लोगों के कितने दिन होते हैं, तीन सौ पैंसठ। और दूसरा होता है आप लोगों का लीप वर्ष, जिसपे हमारे तीन सौ छियासठ दिन होते हैं। दोस्तों लीप वर्ष का जो कंसेप्ट है, आपने पहले ज़रूर कभी ना कभी पढ़ा होगा कि जिस वर्ष में चार से पूरा पूरा भाग जाएगा उस वर्ष को हम लोग लीप वर्ष बोलते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूं सन जो दो हज़ार था, दो हज़ार में अगर मैं चार से भाग करूं तो ये पाँच बार कटेगा बीस, ये पूरा पूरा भाग चले गया, यानी कि दो हज़ार लीप वर्ष था। इसी तरीके से अगर मैं बात करूं सौ साल बाद क्या आएगा, सन इक्कीस सौ। अगर मैं इसमें चार से भाग करूं तो ये कितना होगा, फोर फाइव जा ट्वेंटी, वन बचेगा, फोर टू जा एट, फिर टू बचेगा और फोर फाइव जा ट्वेंटी। अगर आपको इस तरीके से डिवाइड करने में प्रॉब्लम होती है तो आप लोग पूरा पूरा इसे भाग देकर देख सकते हैं। ये चले जाएगा फोर फाइव जा ट्वेंटी बार, ये दस बचा बना, फोर टू जा एट, फिर दो बचेगा और फोर फाइव जा ट्वेंटी। दोस्तों यहाँ पर हमने देखा कि इक्कीस सौ में भी चार से पूरा पूरा भाग चला गया। लेकिन दोस्तों अगर आप लोग अपने मोबाइल पे देखिए या इंटरनेट पे जाके देखिए, ये जो वर्ष है इक्कीस सौ, ये लीप वर्ष नहीं होगा। अब दोस्तों यहाँ पर ये गलती हुई क्यों? क्योंकि जो हम लोगों ने कंसेप्ट पढ़ा था कि किसी भी लीप वर्ष में चार से पूरा पूरा भाग जाएगा, ये कंसेप्ट अधूरा है। दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं हम लोग शताब्दी वर्षों की। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं शताब्दी वर्ष यानी कि सेंचुरी ईयर्स की, तो सेंचुरी ईयर्स उनको बोला जाता है जो सौ के गुणज होंगे या फिर सौ के मल्टीपल होंगे। जैसे कि सन सौ, सन दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, अट्ठारह, उन्नीस सौ, दो हज़ार, इक्कीस सौ, बाईस सौ, ये जो ईयर आपके हैं इन्हें बोला जाएगा सेंचुरी ईयर यानी कि शताब्दी वर्ष।
तो लीप वर्ष के लिए हमने जो कंसेप्ट पढ़ा था आज तक, चार से पूरा पूरा भाग जाएगा, ये कंसेप्ट बिल्कुल सही है, लेकिन दोस्तों ये कंसेप्ट शताब्दी वर्षों के लिए लागू नहीं होता है। शताब्दी वर्षों के लिए आपको जैसे अन्य वर्ष में चार से भाग करते हैं तो शताब्दी वर्षों में 400 से भाग करना होगा, क्योंकि दोस्तों जो ये शताब्दी वर्ष हैं इन सारे के सारे वर्षों में चार से पूरा पूरा भाग जाता है, क्योंकि ये सौ के गुणज हैं, या फिर यूँ बोले इनके लास्ट में सब में दो दो जीरो हैं। चार से सब में भाग जाएगा, लेकिन ये सारे के सारे वर्ष आपके लीप वर्ष नहीं होते हैं। यहाँ पर दोस्तों लीप वर्ष पता करने के लिए हम लोगों ने 400 से भाग करना होगा। तो अगर मैं 400 से भाग करूं तो 100 में पूरा पूरा भाग नहीं जाएगा, 200 में नहीं जाएगा, 300 में नहीं जाएगा। पहला ये वर्ष है जो लीप वर्ष होगा। इसी तरीके से दूसरा आपका लीप वर्ष आएगा 800, तीसरा लीप वर्ष आएगा 1200, फिर उसके बाद आया होगा बीच में 1600, फिर आया 2000। अब दोस्तों 2100, 2200 और 2300 आपके लीप वर्ष नहीं होंगे। जो अगला शताब्दी वर्ष लीप वर्ष होगा वो होगा आपका 2400, क्योंकि दोस्तों इनमें पूरा पूरा 400 से भाग जाना चाहिए। तो आ, शायद यहाँ पर को आप लोगों को लीप वर्ष का जो कंसेप्ट है ये पूरा का पूरा अब क्लियर हो चुका होगा। आप लोग शताब्दी वर्षों में ध्यान दीजिएगा, वहाँ पर चार से नहीं 400 से भाग करना है। अब दोस्तों हम लीप वर्ष समझ तो गए, लेकिन क्वेश्चन के बीच में हम लोग जब लीप वर्ष का कंसेप्ट लगाते हैं तो क्वेश्चन की लैंग्वेज समझ ना पाने के वजह से हम लोग कंसेप्ट थोड़ा गलत तरीके से लगा देते हैं। तो एक बार देखते हैं कि लीप वर्ष का कंसेप्ट किन क्वेश्चंस में लगेगा और ये कंसेप्ट कहाँ पर लगाया जाएगा। तो दोस्तों लीप वर्ष के कंसेप्ट में हम लोगों ने देखा था कि यहाँ पर तीन सौ छियासठ दिन होते हैं। अब दोस्तों ये एक एक्स्ट्रा दिन जो लीप वर्ष में आता है वो आप सब लोगों को मालूम होगा, वो होता है आप लोगों का 29 फरवरी। यानी कि जो लीप वर्ष है उसमें फरवरी का महीना आपका कितना जाता है, 29। अब दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करें सन 2012 की, तो ये अपने आप में लीप वर्ष है। अगर हम पूरे वर्ष की बात करें, क्यों? क्योंकि यहाँ पर को जो फरवरी का महीना गया होगा वो 29 गया होगा, और आप इसे अगर 4 से भाग करेंगे तो ये पूरा पूरा भाग भी जाएगा। तो 2012 आपका लीप वर्ष था। अब लेकिन दोस्तों अगर आपको किसी क्वेश्चन में पूछा गया है और आपको एक पर्टिकुलर डेट दी गई है, माना क्वेश्चन के अंदर वो बात करता है जनवरी से लेकर के मार्च तक की, तो दोस्तों आपकी जो कैलकुलेशन होगी जनवरी, फरवरी और मार्च की, उसमें ये 29 फरवरी वाला दिन शामिल होगा। तो ऐसी कंडीशन में तो आप लोग जो लीप वर्ष के कंसेप्ट हैं उन कंसेप्ट की हेल्प से इस क्वेश्चन को सॉल्व करोगे। लेकिन अगर दोस्तों अगर उसने बात करी माना एक मई से लेकर के 31 दिसंबर के बीच की, अगर वो क्वेश्चन इस डेट के बीच में बनाएगा तो वहाँ पर आप लोग लीप वर्ष का कंसेप्ट नहीं लगाओगे। क्यों? क्योंकि आपका ये 29 फरवरी इस डेट में शामिल नहीं होता है। सेम इसी तरीके से एक अगला एग्जाम्पल देखते हैं। अगर यहाँ पर माना बात करी है 2004 से 2005 की किसी क्वेश्चन के बीच में, अब दो कंडीशंस अगर आप लोगों को आ, मैं यहाँ पर को लेके चलूँ, पहली कंडीशन में अगर आपसे बात की जाती है 30 जनवरी 2004 से 30 जनवरी 2005 तक की, 2004 अपने आप में क्या है, एक पूरा का पूरा लीप वर्ष है, यहाँ पर को फरवरी 29 जाएगी। लेकिन क्वेश्चन में 2004 होने से आप लीप वर्ष का कंसेप्ट नहीं लगाएंगे, आपने देखना है कि आपको डेट्स क्या दी हुई है। दोस्तों यहाँ पर अगर मैं बात करूँ 30 जनवरी से 30 जनवरी के बीच की, तो यहाँ पर 30 जनवरी, इस जनवरी महीने की 30 तारीख से मैंने बात करनी है इस जनवरी के 30 तारीख तक का। तो दोस्तों हमारी जो एक कैलकुलेशन है इस क्वेश्चन के लिए, यहाँ पर को 29 फरवरी शामिल होगा। तो अगर ऊपर वाली कंडीशन दी हुई है तो हम चाहे फॉर्मूला लगाएं, चाहे कोई ट्रिक लगाएं या फिर किसी कंसेप्ट से सॉल्व करें, हम इसे लीप ईयर मान के सॉल्व करेंगे। लेकिन दोस्तों इसी कंडीशन में वर्ष अगर आपको यही दिए जाते हैं और माना वो डेट कुछ इस तरीके से देता है, क्वेश्चन के अंदर अगर आपसे बात की हुई है 1 अप्रैल 2004 से 31 मार्च 2005 की, तो अभी जो आपने कैलकुलेशन करनी है वो अप्रैल 2004 से मार्च 2005 तक के बीच की कैलकुलेशन करनी है। तो दोस्तों इस कैलकुलेशन में अप्रैल से इधर मार्च में आने तक आपका क्या 29 फरवरी शामिल होगा? ये शामिल नहीं होगा। तो इस कंडीशन में दोस्तों आपने जो क्वेश्चन को सॉल्व करना है वो सामान्य वर्ष के कंसेप्ट या फिर सामान्य वर्ष के जो फॉर्मूले बनेंगे उनको लेकर के सॉल्व करना है। तो दोस्तों शायद आप लोग ये अच्छी तरीके से समझ गए होंगे कि आप लोगों ने लीप वर्ष का कंसेप्ट कहाँ पर अप्लाई करना है। लीप वर्ष का कंसेप्ट केवल वहाँ पर अप्लाई होगा जब आपकी कैलकुलेशन में, आपकी गणना में ये 29 फरवरी शामिल होगा। अगर 29 फरवरी शामिल नहीं हुआ तो आप लोग उसे सामान्य वर्ष मानकर उस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। दोस्तों आप लोग चाहेंगे तो मैं आप लोगों को कैलेंडर जो टॉपिक है इसके नोट्स पूरे पूरे प्रोवाइड करवा दूंगा, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि वीडियो के साथ साथ आप लोग खुद अपने नोट्स बनाएं, ये आप लोगों के लिए ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। अब आते हैं अपने अगले कंसेप्ट पे। दोस्तों यहाँ पर सामान्य वर्ष में जैसे 365 दिन होते हैं, हमने इसे कन्वर्ट किया है सप्ताह और दिनों में। जनरली ये कन्वर्ट करने का तरीका क्या है आप लोग जानते हैं। एक महीने में अगर 30 दिन है तो पूरे पूरे कितने सप्ताह बनेंगे, 30 को आप लोग 7 से भाग करेंगे क्योंकि सात दिनों का एक सप्ताह होता है तो सात चौको अट्ठाईस और दो दिन शेष बच जाएँगे, यानी कि चार सप्ताह पूरे पूरे होंगे। इसी तरीके से अगर हम पूरे वर्ष की बात करें तो हम तीन सौ पैंसठ दिन को अगर सात से भाग करते हैं तो ये कितना बनेगा? सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, वन बचेगा, सेवन टू जा फोर्टीन और ये बचा कितना शेष? एक। तो दोस्तों सामान्य वर्ष में आपके बावन तो पूरे पूरे सप्ताह होंगे, यानी कि बावन हफ्ते, और एक दिन आप लोगों का एक्स्ट्रा बच जाता है यहाँ पर। इसी तरीके से अगर मैं बात करूँ लीप वर्ष की, तो यहाँ पर तीन सौ छियासठ दिनों को अगर मैं सात से भाग करूँगा तो ये सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, वन बचा, सिक्स उतरा, सेवन टू जा फोर्टीन, यहाँ पर कितने दिन शेष बचते हैं आप लोग के? दो दिन। यहाँ पर भी सप्ताह तो कितने होंगे? बावन, और जो दिन आपके शेष बचेंगे वो कितने बचेंगे? दो दिन शेष बचेंगे। दोस्तों इस कंसेप्ट को आप बहुत अच्छे से समझिएगा, क्योंकि यहाँ पर से एक क्वेश्चन बार बार काफ़ी सारे एग्जाम्स में पूछा जाता है। अब दोस्तों अगर मैं बात करूँ बावन सप्ताह की, चाहे यहाँ लूँ चाहे यहाँ पर को लूँ, इन बावन सप्ताह में कौन कौन से दिन होंगे? आप लोगों का सोमवार होगा, मंगलवार होगा, बुधवार होगा, इसी तरीके से बृहस्पति, शुक्र, शनि और रविवार होगा। तो ये सात दिन हर सप्ताह के अंदर होंगे। अगर मैं बात करता हूँ सोमवार की, तो दोस्तों सोमवार इन बावन सप्ताह में कितनी बार आया होगा? बावन बार आएगा। हर सप्ताह में एक बार सोमवार आएगा, तो बावन सप्ताह में कितनी दफ़े आएगा सोमवार? बावन दफ़े। इसी तरीके से सप्ताह का हर दिन, चाहे मैं मंगलवार की बात करूं, बुधवार की बात करूं, शनिवार की बात करूं, रविवार की बात करूं, अगर मैं कहूं रविवार कितनी बार आएगा? बावन सप्ताह में बावन बार तो आएगा ही आएगा। तो एक पॉइंट आप लोग ये नोट कीजिएगा कि कोई भी दिन वर्ष में कम से कम बावन बार तो आएगा ही आएगा। लेकिन आपसे क्वेश्चन जो पूछा गया है अभी तक, वो पूछा गया है अधिक से अधिक। इस कंसेप्ट पे आए तो अगर मैं बात करूं सामान्य वर्ष की, तो दोस्तों अगर मैं मंगलवार उठा के देखूं तो मंगलवार बावन दफ़ा तो आएगा ही आएगा, क्योंकि हर सप्ताह में एक बार आएगा तो बावन बार तो डेफिनेट है, उसने आना ही आना है। लेकिन हो सकता है जो ये एक दिन शेष बचा है इस दिन भी मंगलवार हो, तो कम से कम बावन दफ़े तो आएगा आएगा। और अधिक से अधिक अगर हम देखें सामान्य वर्ष में तो कितनी बार आएगा? तिरपन बार आएगा। ये क्वेश्चन आप लोगों का पूछा गया था बृहस्पतिवार के लिए और दो तीन एग्जाम्स में क्वेश्चन रिपीट हो चुके हैं। और अगर हम आते हैं लीप वर्ष में, तो दोस्तों लीप वर्ष में भी अगर मैं बात करूं बृहस्पतिवार की, किसी लीप वर्ष में बृहस्पतिवार इन बावन सप्ताह में बावन दफ़े तो आएगा ही आएगा।
और बाकी जो ये दो दिन बचे, हो सकता है इन दो दिनों में से भी किसी एक दिन बृहस्पतिवार हो। दोस्तों दोनों के दोनों दिन बृहस्पतिवार नहीं हो सकता, आज भी बृहस्पतिवार कल भी बृहस्पतिवार, ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो इन दोनों दिनों में से एक दिन हो सकता है क्या हो आपका बृहस्पतिवार। तो कम से कम अगर पूछा जाएगा तो उसका आंसर कितना आएगा आपका, बावन बार तो कोई भी दिन आएगा ही आएगा। और अधिक से अधिक अगर पूछा जाता है तो ये हमेशा तिरपन होगा, चाहे वो लीप वर्ष के लिए हो या फिर सामान्य वर्ष के लिए हो। जैसा कि आपको क्वेश्चन में दिखाई दे रहा होगा, किसी लीप वर्ष में अधिकतम कितने गुरुवार हो सकते हैं। दोस्तों ये बहुत पहले उत्तराखंड एसआई के एग्जाम में भी पूछा गया है और उसके बाद भी एक दो एग्जाम्स में क्वेश्चन रिपीट हुआ है। जैसा आपको ऑप्शन दिए हुए हैं इक्यावन, बावन, तिरपन और चौवन, तो आप लोग अब पिछले कंसेप्ट से समझ गए होंगे कि कोई भी दिन कम से कम बावन बार आएगा और अधिक से अधिक तिरपन बार आएगा, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, फिफ्टी थ्री। दोस्तों जैसा कि मैंने आप लोगों को शुरू में बताया था, इस चैप्टर के अंदर बहुत सारे छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं जिनसे उठा के सीधे-सीधे एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो एक पॉइंट यहाँ पर हम लोग ये पढ़ने वाले हैं, ये पॉइंट है समान वर्ष के लिए। अगर हम किसी एक ही साल की बात करें, अगर वो सामान्य वर्ष होगा तो दोस्तों वहाँ पर को साल का पहला दिन और साल का अंतिम दिन समान होता है। जैसे अगर हम एग्जाम्पल लें, 2018 में 1 जनवरी को आपका सोमवार था, तो उस वर्ष 31 दिसंबर को भी आपका सोमवार होगा। आप लोग ये कैलेंडर में जाके या फिर अपने मोबाइल पे जाके चेक भी कर सकते हैं, किसी सामान्य वर्ष के लिए साल का पहला दिन और साल का अंतिम दिन समान दिखेगा आपको। अब आते हैं अगर लीप वर्ष में, तो लीप वर्ष में आप लोगों का क्या होता है, जो साल का अंतिम दिन होता है यानी कि 31 दिसंबर, वो आपका जो साल का पहला दिन होगा उससे एक दिन आगे खिसक जाएगा, या, या फिर बोल सकते हैं एक बार आगे खिसक जाएगा। जैसे एग्जाम्पल लें, इसी साल का 1 जनवरी 2020 को आपका बुधवार था, तो इस साल 31 दिसंबर 2020 को आपका क्या होगा, एक दिन आगे खिसकेगा, तो आपका बृहस्पतिवार होगा। ये कंसेप्ट आप लोगों का है समान वर्ष के लिए। हम लोग अगर किसी एक ही वर्ष में हैं, जैसे 2018 में या फिर 2020 में। अब आगे आते हैं, अगर आपसे एक से ज़्यादा वर्षों की यहाँ पर बात की गई होगी तो तब किस तरीके से यहाँ पर को हम लोगों ने काम करना है। तो दोस्तों अब आ जाते हैं हम अपने अगले कंसेप्ट पे। यहाँ पर आपका क्या है, आप लोगों का वर्ष समान नहीं होगा, लेकिन दोस्तों अगर इस कंडीशन में आपकी डेट समान दी हुई है, इस टाइप के क्वेश्चंस बहुत बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। मैंने यहाँ पर लिया हुआ है 19-20 को लेकर, मैं आप लोगों को ये कंसेप्ट क्लियर करवाना चाहूँगा। दोस्तों अगर सामान्य वर्ष की बात करें, यहाँ पर भी 19-20 है, यहाँ पर भी 19-20 है, 2020 आपका लीप वर्ष होता है, लेकिन हम लोगों ने लीप वर्ष कब लेना है? जब हमारी गणना में 29 फरवरी शामिल होगा। दोस्तों अगर बात करते हैं सामान्य वर्ष में तो होता क्या है, अगर आपको दिनांक समान दी हो, सेम दी होंगी, तो जो आप लोगों का दिन होगा वो एक दिन आगे खिसकेगा। किस कंडीशन में? सामान्य वर्ष की कंडीशन में। और इसी तरीके से अगर लीप वर्ष की कंडीशन आएगी तो डेट सेम होने पर जो वार होगा आप लोगों का वो दो दिन आगे खिसक जाता है। अब दोस्तों जैसे इस क्वेश्चन को लेके चलते हैं, आपको दिया गया होगा कि 15 जनवरी 2019 को मंगलवार था, तो 15 जनवरी 2020 को कौन सा वार होगा। दोस्तों अभी अगर हम बात करें 2019 और 2020 की, तो इस क्वेश्चन में देखा जाए तो हमने बात करनी है 15 जनवरी 2019 से। इस जनवरी की 15 तारीख से हम लोगों ने स्टार्ट करना है और कहाँ तक जाना है, 2020 में जनवरी की 15 तारीख तक। तो दोस्तों यहाँ पर को क्या आपका जो ये फरवरी 2020 में 29 जाएगा, इस क्वेश्चन की गणना में ये 29 फरवरी शामिल होगा? नहीं। क्यों? क्योंकि हमने जो 2020 की बात करनी है वो केवल कहाँ तक करनी है, 15 जनवरी तक। तो इस क्वेश्चन को हम लोग सामान्य वर्ष की तरह हल करेंगे। और यहाँ पर हम लोगों ने कंसेप्ट देखा था, अगर डेट सेम होंगी तो एक वर्ष से दूसरे वर्ष में जाने में जो वार है वो एक दिन आगे खिसकेगा। अगर ये एक दिन आगे खिसकेगा दोस्तों, हम एक दिन ऐड करें तो 15 जनवरी 2019 को मंगलवार था, तो 15 जनवरी 2020 को क्या होगा आपका, बुधवार होगा। क्लियर? अब आते हैं हमारे अगले क्वेश्चन पे। जैसा कि आपको यहाँ पर दिया गया है 22 नवंबर 2019 को शुक्रवार था, तो 22 नवंबर 2020 को कौन सा वार होगा। अब दोस्तों यहाँ पर हम लोगों ने देखना है, केवल इस 2020 को लेके डिसाइड नहीं करना कि लीप वर्ष है या फिर नहीं, हम लोगों ने देखना है कैलकुलेशन के दौरान। हमने बात करनी है अभी 22 नवंबर 2019 से। तो दोस्तों हमने 2019 में ये नवंबर महीने की 22 तारीख से बात करनी है और जाना कहाँ तक है, वर्ष 2020 का जो ये नवंबर में 22 तारीख आएगी यहाँ पर तक। तो दोस्तों अभी अगर हम देखें तो हमारी नवंबर से लेकर ये अगले वर्ष 2020 नवंबर तक गणना करने में 29 फरवरी शामिल हो रहा है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन में हम लोग जो रूल अप्लाई करेंगे वो अप्लाई करेंगे लीप वर्ष का। तो दोस्तों लीप वर्ष में क्या है, अगर डेट आपकी सेम हो तो लीप वर्ष होने पर, जैसे यहाँ पर 22 नवंबर से 22 नवंबर तक जाना है, जो वार है आप लोगों का सीधा सीधा दो दिन आगे खिसक जाएगा। अगर हम इसको दो दिन आगे करें तो शुक्र के बाद क्या आएगा, एक दिन आगे करने पे शनिवार, दो दिन आगे करने पे रविवार।
तो दोस्तों आप लोगों का 22 नवंबर 2020 को रविवार होगा। दोस्तों इस कंसेप्ट की हेल्प से आप लोग, अगर आप लोगों को जो वर्षों के बीच में अंतर दिया है, ये तीन, चार, पाँच, छः साल तक भी अगर दिया है तो बड़ी आसानी से इस कंसेप्ट को लगा के उन क्वेश्चंस को सॉल्व किया जा सकता है। उसके लिए हमको कोई और ट्रिक्स वगैरह सीखने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर को कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं जिसमें केवल इस कंसेप्ट की हेल्प से हम लोग क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेंगे। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग क्वेश्चन में देख सकते हैं, यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है एक अगस्त 2018 को बुधवार था तो एक अगस्त 2021 को कौन सा वार होगा। दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पर कंसेप्ट जो पढ़ा था वो ये था कि अगर डेट सेम है और ये जो एयर के बीच में गैप आप लोगों को दिया है ये तीन चार पाँच छः साल का है, तो आप लोग बड़ी आसानी से केवल कंसेप्ट की हेल्प से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अब कैसे इसे सॉल्व करेंगे एक बार इसे देखते हैं। अब दोस्तों ये पहला क्वेश्चन है तो इसे पूरा डिटेल में एक बार हम लोग देखेंगे, लेकिन जब आप लोग इसकी प्रैक्टिस कर लेंगे तो आप लोगों को इतना सारा काम यहाँ पर नहीं करना है, आप सीधे सीधे इसको सॉल्व कर पाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करें 2018, 19, 20 और 21 की, तो यहाँ पर ये जो वर्ष है आपका 2020, ये वर्ष आपका लीप वर्ष है और इसका जो फरवरी का महीना है वो कितना जाएगा, 29 जाएगा। अब दोस्तों हमने जो कंसेप्ट पढ़ा था वो क्या था, अगर सामान्य वर्ष में हम लोग सेम डेट में एक वर्ष से आगे बढ़े तो कितने दिन आगे खिसकता है बार, एक दिन आगे। अब दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को दिया है बुधवार था यानी कि वेडनेसडे, तो जब आप लोग 2018 से 2019 में जाएंगे तो यहाँ पर कोई लीप वर्ष नहीं आया। एक अगस्त से एक अगस्त की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर जो दिन है वो कितने दिन खिसकेगा आगे, एक दिन आगे खिसकेगा। तो यानी कि इस दिन क्या होता होगा, बृहस्पतिवार, थर्सडे। अब आप अगर यहाँ अगस्त से इस वर्ष के अगस्त तक जाएंगे तो यहाँ पर को इस दौरान आपकी गणना में 29 फरवरी शामिल हो रहा है। अगर आप बात करेंगे 2019 अगस्त से लेकर 2020 अगस्त तक की, तो दोस्तों यहाँ पर को आपका ये 29 फरवरी शामिल होगा। तो आप यहाँ पर कितने दिन आगे खिसकाएंगे, जो हमने कंसेप्ट पढ़ा था, दो दिन आगे। अगर हम ये दो दिन आगे खिसकाएं तो बृहस्पति, शुक्र या और उसके बाद शनि यानी कि 2020 में सैटरडे आएगा। और 2020 से फिर 2021 में जाएंगे तो यहाँ पर हमारी गणना में अगस्त से अगस्त तक जाने में 29 फरवरी शामिल नहीं होगा, तो यहाँ पर को एक दिन आगे खिसकेगा यानी कि संडे, रविवार। तो इस तरीके से आप बड़ी आसानी से बता सकते हैं। या फिर आप टोटल ये कीजिए, यहाँ पर 2018 में बुधवार था, टोटल देखा कितने दिन आगे बढ़ गया, एक प्लस दो तीन प्लस एक चार दिन। बुधवार में अगर आप चार दिन जोड़ देंगे तो बुधवार के बाद क्या आएगा, एक दिन जोड़ने पे बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार और रविवार। तो एक अगस्त 2021 को कौन सा वार होगा, रविवार होगा। तो दोस्तों, इस छोटे से कंसेप्ट की हेल्प से आप लोग इस टाइप के क्वेश्चंस को बड़ी आसानी से यहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों, हम इससे आगे का जो टॉपिक है वो अपनी अगली वीडियो पे देखेंगे। तब तक आप लोग कुछ क्वेश्चंस और प्रैक्टिस कीजिए। अगली वीडियो पे भी हम लोग इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, वहाँ से आपका और अच्छे तरीके से इसका कंसेप्ट क्लियर होगा। तो मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो पे।